मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑल पे सेट करें। Hi everyone, welcome to my channel. आज हम Doubt Session का पार्ट थ्री वाला वीडियो बनाने जा रहे हैं और ये सीरीज हम इसीलिए चालू किए थे जि, जिसका आ, मतलब क्वेश्चन थोड़ा लंबा रहता है मतलब आंसर देने में, और हम इसको यूट्यूब में नहीं दे के हम इसका वीडियो बना देते ताकि इसको पूरा क्लैरिफाई हो जाएगा। और ये वीडियो में उसका क्वेश्चन भी अपन लिख के देंगे कि ये क्वेश्चन पूछा गया था। और ये वीडियो चालू करने से पहले एक चीज़ आप लोग को याद करा दूँ, आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल का मेंबरशिप लीजिए। अभी अपना बारह हज़ार के ऊपर है subscribers, लेकिन अभी बारह मेंबर भी नहीं हो पा रहे अभी तक। और वो अगर मेंबरशिप नहीं लेंगे तो हम पढ़ाते रहते हैं और वो डीमोटिवेट हो जाएंगे और चैनल का कोई ग्रोथ भी नहीं होगा और आप लोग को जो अपन नॉलेज शेयर करते हैं वो भी कम हो जाएगा। तो प्लीज़ मेरा चैनल का मेंबरशिप लीजिए। और आज का टॉपिक देखो, Doubt Session तीन का है और इसमें एक व्यूअर ने पूछा था सी एस पी नहीं बढ़ रहा है धागे का, और उसने एक क्वेश्चन पूछा था। देखो, he has increase T M in ring frame, ring frame में टी एम बढ़ा दिया, सिंपलेस में भी टी एम बढ़ा दिया, उसके बाद में भी उसका सी एस पी बढ़ नहीं रहा। और सी एस पी बढ़ने का खाली ringframe का टी एम बढ़ा देने से, सिंपलेस का टी एम बढ़ा देने से नहीं होता, उसको बारीकी से देखना पड़ता है उसमें कमी क्या रह गया जिसके कारण सी एस पी नहीं बढ़ा। और ये बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आपके धागे का क्वालिटी कितना भी बढ़िया रहे, अगर सी एस पी बराबर नहीं रहेगा तो आपका धागा खरीदने के लिए कोई राज़ी नहीं होगा। और वो इसके लिए देखो आ, मैं उसका एक्शन प्लान बनाता हूँ कि क्या क्या चीज़ में वो ज़्यादा ध्यान रखेंगे, वो सी एस पी अपना बढ़ जाएगा। और रिम ringframe का टी एम बढ़ा दिया, ringframe का टी एम का भी एक लिमिट रहता है, बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे फिर वो आ, मतलब स्पायरलिटी हो जाएगा और स्ट्रेंथ लॉस भी हो जाएगा। बहुत ज़्यादा अगर टी एम बढ़ा देंगे, वो जितना टी एम चाहिए फाइबर लेंथ के हिसाब से, माइक के हिसाब से, उतना टी एम देना ही ठीक है। वो देखिए एक्शन प्लान में क्या क्या है। सबसे पहला देखो, improve cotton parameters like length बढ़ाना है, स्ट्रेंथ बढ़ाना है, माइक घटाना है और लेंथ यूनिफॉर्मिटी बढ़ाना है। ये चार पॉइंट जो होता है सी एस पी बढ़ाने का, ये मतलब मेन मेन मतलब रोल रहता है इसका। अगर आपकी ये सब करने के बाद सी एस पी नहीं बढ़ा, cotton का जो मिक्सिंग लेते हो आप इसका थोड़ा प्रॉपर्टी में थोड़ा इंक्रीज कराइए। कभी लेंथ थोड़ा बढ़ा दिया, किसी में स्ट्रेंथ बढ़ा दिया, या माइक घटा सकते हो तो थोड़ा घटा देना। तो कुल मिलाकर लेंथ यूनिफॉर्मिटी अच्छा वाला, मतलब cotton सिलेक्शन में थोड़ा चेंज करना ताकि आपकी उसमें लफड़ा नहीं रहेगा सी एस पी का। Increase blow room and carding waste, अगर आपने cotton चेंज नहीं कर पाया तो ब्लो रूम carding का वेस्ट परसेंटेज थोड़ा बढ़ा दीजिए ताकि उसमें शर्ट फाइबर भी निकल जाए, ट्रास भी निकल जाए और वो उसमें स्ट्रेंथ बढ़ने का चांस रहेगा। If combed increase nylon percentage, अगर आप कोम्ड धागा बना रहे हो तो सी एस पी उसमें आपकी नहीं आ रहा है, नाइल परसेंटेज आपकी अगर मार्जिन में है एक दो परसेंट बढ़ा के देखिए, उसमें भी आपकी सी एस पी बढ़ जाएगा। Increase number of ends in draw frame, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। समझ लो आपकी सी एस पी नहीं बढ़ रहा है, आपको इशू आ रहा है, तो आप ये भी कर सकते हो। जैसे ड्रॉ फ्रेम में एग्जांपल बोल रहा हूँ, आप चला रहे हो समझ लो चालीस काउंट चला रहा हूँ, एग्जाम्पल बोल रहा हूँ, ठीक है। आप ब्रेकर में समझ लो आपकी सिक्स एंड है, सिक्स एंड मतलब छः डिब्बा carding का लगता है। इसको आप आठ करके देखिए, आर एस पी में भी अगर कम है, आर एस पी में समझ लो आपकी छः एंड है, तो इसको भी आठ करके देखिए, तो इसमें भी थोड़ा सा सी एस पी बढ़ता है, ठीक है। Increase number of end in draw frame. उसके बाद देखो keep draw frame gauge as minimum as possible. देखो carding का स्लाइबर जब निकल जाता है या कुंबर का स्लाइबर निकल जाता है, जब इसको ड्रॉ फ्रेम ब्रेकर में हम लगाने जाते हैं, जैसे carding का sliver draw frame breaker breaker में लगाओगे, कुंबर का स्लाइबर निकलता है डायरेक्ट आप आर एस पी में लगाते हैं, तो उसमें क्या होता है, उसका ऑफिस कराइए पहले। ऑफिस लेंथ में पचानवे परसेंट लेंथ में ऑफिस लेंथ क्या आता है उस हिसाब से उसका गेज करिए। और गेज देखिए बिल्कुल जितना मिनिमम हो सकता है उतना करना। मिनिमम गेज रखोगे क्या होगा, फाइबर पूरा कंपैक्ट रहेगा, मतलब बहुत स्ट्रेंथ आएगा उसमें। अगर गेज वाइड रहेगा, फुटकी फुटकी माल निकलेगा, मोटा पतला माल निकलेगा, तो उसमें सी एस पी नहीं बढ़ता। जितना मिनिमम कर सकते हो उतना कर लेना ड्रॉ फ्रेम गेज। और उसके बाद देखो avoid peak in draw frame simplex और ringframe. देखो जो पीक होता है धागे में बीच बीच में पीरियडिक फॉल्ट जो बोलते हैं, समझ लो पचास मीटर धागा सही है, बीच में पीक आया, मतलब पीक आना बहुत डेंजर है। पीरियडिक फॉल्ट जो होता है धागे का सी एस पी का पूरा ये कर देता है, मतलब डाउन कर देता है। तो उसके लिए क्या करना, पीरियडिक फॉल्ट जो है इसको रोकने के लिए ड्रॉ फ्रेम का, सिंपलेक्स का, रिम फ्रेम का कट्स बिल्कुल अप टू डेट होना चाहिए। उसमें कट्स में कटा हुआ नहीं होनी चाहिए, खड्डा नहीं होना चाहिए, और मशीन का गियरिंग में कोई दांती टूटना नहीं चाहिए, ये सारी चीज़ ध्यान रखना पड़ता है। पीक का एक मेरा सीरीज है, तीन चार वीडियो है, उसमें देखिएगा कैसे कैसे पीक कंट्रोल करते, कौन सा कौन सा पॉइंट अटक करेंगे तो पीक उसका नहीं आएगा। धागे में पीक आना स्ट्रेंथ लॉस होने में दिक्कत जाता है। तो उसके बाद देखो keep autoconer packing R H percentage above seventy five. और एक चीज़ देखो, आपने रिंग तक धागा बढ़ा दिया लेकिन autoconer में समझ लो आपकी आर एच कम रह गया, पैकिंग में कम रह गया। आर एच कम रहने से क्या होता है, धागे का स्ट्रेंथ लॉस हो जाता है। तो देखो ये जो आर एच कम वाला जो लफड़ा है ज़्यादातर विंटर और समर में आता है, बारिश का टाइम में नहीं होता। बारिश में क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल ज़्यादा होता है एयर में, तो इसके लिए स्ट्रेंथ का कोई प्रॉब्लम नहीं आता। वो जो स्ट्रेंथ वाला प्रॉब्लम आता है ज़्यादातर गर्मी का सीज़न में आता है, ठंडी का सीज़न में आता है। फिर भी आप आर एच autoconer पैकिंग में पचहत्तर परसेंट से ऊपर रखना। Check moisture content after Y C P. देखो मॉइस्चर जो होता है वाई सी पी के बाद गेन हो रहा है नहीं हो रहा है, उसका भी स्टडी करना। वाई सी पी में जैसे आपकी समझ लो आपके प्रोसेस में छः परसेंट तक कटन मतलब मॉइस्चर है धागे में, मतलब autoconer से निकला छः परसेंट है, तो वाई सी पी में डालने के बाद कितना परसेंटेज बढ़ा है, उसमें बढ़ रहा है क्या, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं, ऐसा तो नहीं अपन वाई सी पी कर रहे हैं और वाई सी पी में मॉइस्चर रिगेन नहीं हो रहा है, मॉइस्चर बढ़ नहीं रहा है। मॉइस्चर नहीं बढ़ेगा तो आपकी सी एस पी डाउन होगा। आप मेरा एक वीडियो वाई सी पी के बारे में बनाया, इसको देखिए, पूरा डिटेल समझ में आ जाएगा आपको। Increase flat speed in carding, अगर फ्लैट स्पीड carding में बढ़ा दोगे तो उसमें क्या होगा, शर्ट फाइबर थोड़ा ज़्यादा निकल जाएगा और लेंथ बढ़ जाएगा फाइबर का, उसमें भी आपकी सी एस पी बढ़ने की पूरा पूरा चांस रहता है। उसके बाद देखो check fibre rupture after and before all machines, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। जैसे सपोज लो फाइबर आपने बहुत बढ़िया दिया, लेंथ वगैरह बहुत अच्छा, माइक अच्छा, सब स्ट्रेंथ भी अच्छा, लेकिन आपकी समझ लो ब्लोर में आपने डाला तो कोई बीटर में ज़्यादा बीटिंग हो रहा है, कोई बीटर में उसका जो नेल होता है ख़राब हो गया, जो पॉइंट होता है ख़राब हो गया, कोई समझ लो आ, मतलब बीटर का दांती पूरा आड़ा टेढ़ा है, मतलब बराबर पुम्बिंग एक्शन नहीं कर रहा है, तो उस केस में क्या होगा, या कोई बीटर का स्पीड ज़्यादा है या लिकरिंग स्पीड ज़्यादा है, सिलेंडर स्पीड ज़्यादा है, तो उस कारण क्या होता है, तो वो फाइबर रप्चर हो जाएगा। तो इसीलिए जब cotton चला तो हर पंद्रह दिन में आप एक बार ऑफिस करा देना, बीटर का पहले का माल, बीटर का बाद के माल, हर जोन से लेके ऑफिस करा देना। कहीं फाइबर रप्चर होगा तो आपको मालूम पड़ेगा लेंथ घट रहा है, तो जाके आपको इसको अटेंड करना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ, देखो समझ लो आपकी carding में फाइबर लेंथ आया, carding में फाइबर लेंथ आया लेंथ आया समझ लो थर्टी फोर एम एम, मैं एग्जांपल के लिए बोल रहा हूँ। तो जब आप carding से ड्रॉप हेम चला लोगे ब्रेकर में, ब्रेकर में ये कम से कम थर्टी फोर की जगह ये बढ़ के थर्टी सिक्स होना हो जाना चाहिए अगर गेज बराबर है। अगर थर्टी फोर से कम हो जाता है तो सोच लो रप्चर हो रहा है, तो ये बढ़ना चाहिए। फिनिशर में आप जैसे चलाओगे ये कम से कम थर्टी सेवन थर्टी एट ऐसे तक चला जाना चाहिए। तो हर स्टेज में बढ़ते हुए जाना चाहिए फाइबर लेंथ का। अगर लेंथ घट जाता है तो आपकी फिर दिक्कत जाएगा, मतलब कहीं ना कहीं रप्चर हो रहा है। ऐसे ही बीटर के आगे पीछे, उसके लिए बीटर का स्पीड सेट करना पड़ेगा आपको, बीटर का कंडीशन देखना पड़ेगा, हाँ, और ये सारी चीज़ इसको सेट करके जाके आगे चलना। फाइबर रप्चर बहुत इंपॉर्टेंट है सी एस पी के लिए। अगर फाइबर रप्चर है प्रोसेस में, आप कितना बढ़िया cotton दो, कभी सी एस पी नहीं आएगा। Follow ninety five percent office length for gauging of breaker finisher draft hems. Breaker finisher draft में नाइन्टी फाइव परसेंट जो ऑफिस लेंथ जो होता है वो जो आता है उसी हिसाब से आपको वो सेट करना है। मेरा स्टैंडर्ड गेज वाला वीडियो देखिएगा, उसमें ड्राफ्ट में कैसे गेज करते हैं, ऑफिस लेंथ क्या रहने से कितना गेज करना पड़ता है, वो सारी डिटेल मैंने उसमें दे रखा है, इसको देखिएगा आपको क्लियर हो जाएगा। उसके बाद देखिए keep halfly strength as per fibre. Fibre का जो हाफली स्ट्रेंथ होता है, मतलब सिंपलेक्स का जो हाफली स्ट्रेंथ लेते हैं, cotton में कितना होना चाहिए, कार्डेट में कितना, कोम्ब में कितना, या पी बी, पॉलिस्टर, एक्रेलिक, अलग अलग चीज़ का मैंने दिया हुआ, उसको देखिएगा। इसको अगर देखेंगे आपकी कभी दिक्कत नहीं जाएगा। हाफली स्ट्रेंथ बराबर रखना ताकि आपकी spinning में थिक थिन प्लेसेस कम आए और आपके धागे का स्ट्रेंथ बढ़े। समझ लो हाफली बहुत कम रख रख दिया, फाइबर स्लिपेज होगा ड्राफ्टिंग जोन में, बंच पर फाइबर एक साथ चला जाएगा, मोटा पतला बनेगा, वो सब प्रॉब्लम बढ़ता रहेगा। Do not run department without low R H. देखो ये क्या होता है, कभी कभी पावर रिस्ट्रिक्शन होता है या कोई मिल वाले बहुत कंजूसी करते हैं, जैसे आ, मिल चलाते हैं लेकिन आर एच प्लांट बंद रख देते हैं। आर एच प्लांट कभी बंद नहीं रखना। आर एच प्लांट बंद रखोगे, लो आर एच में अगर आप मिल चलाओगे तो फाइबर धागे के अंदर हर जगह, स्लाइबर के अंदर, रोविंग के अंदर मॉइस्चर ही नहीं रहेगा। मॉइस्चर नहीं रहेगा तो सी एस पी आएगा नहीं। आर एच प्लांट कभी भी ए, कम आर एच में कभी भी डिपार्टमेंट नहीं चलाना, चाहे बंद कर देना एक दो घंटा मिल, लेकिन आर एच कम में नहीं चलाना। If summer or winter season spray water on lay down. Lay down cotton का जो मिक्सिंग लगता है, हम लोग क्या करते थे गर्मी का टाइम में बहुत धूप पड़ता था और पूरा रुई पूरा सूख जाता था, उसके चारों तरफ हम पानी का स्प्रे मारते थे। स्प्रे मारने से क्या होता है, वो मॉइस्चर लेता है। मॉइस्चर लेने के बाद वो उसका अल्टीमेटली धागे में अपना सी एस पी का इफेक्ट आता है, सी एस पी बढ़ा हुआ मिलता है। उसका बाद देखो cards buffing must as per frequency. Cards buffing का जो शेड्यूल रहता है, जैसे आप ड्रॉप में समझ लो पंद्रह दिन में रखे, हाँ सिंपलेस में अपना तीन महीने में रखे या ringframe में तीन महीने में रखे, जो कार्ड्स बफिंग जो शेड्यूल होता है इसको बराबर मेंटेन रखना। पता नहीं आपने बहुत बढ़िया कटन दिया, सब कुछ सेट किया, सब गेज वगैरह सेट किया, लेकिन कार्ड्स में खड्डा खड्डा है, तो खड्डा खड्डा है तो वो बराबर धागा बनेगा नहीं, मोटा पतला धागा आएगा, तो उस केस में क्या होगा, आपकी सी एस पी डाउन रहेगा, आपके कभी ये नहीं होगा, मतलब सी एस पी बढ़ेगा नहीं। Cards buffing must as per frequency हो गया। उसके बाद do pre conditioning before Y C P. देखो वाई सी पी जो करते हैं वो पौने घंटा पचास मिनट पचपन मिनट का अंदर डालते हैं, लेकिन उससे पहले कोन को autoconer से लेके जाएंगे, इसको खुला जगह में रखना और बेंसन फैन से पानी स्प्रे कराना, प्री कंडीशनिंग बोलते हैं। कोई कोई मिल में छः घंटा करता है, कोई आठ घंटा करता है, कोई चार घंटा भी करता है, लेकिन प्री कंडीशनिंग करने से आपकी उसके बाद वाई सी पी करोगी, मॉइस्चर बराबर इसका लेगा और आपकी सी एस पी का इशू ख़त्म हो जाएगा। Follow randomization follow randomization strictly. Randomization के क्यों आया अपने पास, देखो रैंडमाइजेशन करोगे, जैसे समझ लो आपने दस कार्ड है, दस कार्ड का दो ट्रैक में लगाओगे तो सबका इक्वल इक्वल नंबर ऑफ डिब्बा लगना चाहिए क्रेड में। या ब्रेकर का जो लेफ्ट राइट साइड रहता है उसका जैसे चार डिब्बा आर एस पी में लगाते हो तो चार ब्रेकर चार फिनिशर का लगेगा, मतलब लेफ्ट साइड लगेगा, चार राइट साइड लगेगा। ये सब नहीं करोगे, रैंडमाइजेशन नहीं करोगे, उसमें सी एस पी में बहुत इशू आता है। रैंडमाइजेशन करने से क्या होता है, जो मोटा पतला होता है थोड़ा मर्ज हो जाता है। समझ लो आ, मोटा पतला है और आठ डिब्बा का एक साथ जाएगा तो पूरा मर्ज होके जाएगा, ये सब आ, समाप्त हो जाएगा ये जो सी एस पी का इशू। उसका अलावा देखो और एक चीज़ बताता हूँ, ब्रेक का क्लीनिंग करना, ringframe का ब्रेक का क्लीनिंग करना, ठीक है, ब्रेक का क्लीनिंग करना। और उसके बाद देखो और लूज टेप रहता है, लूज टेप रहता है या पतला टेप रहता है, इसको भी आप काट देना, नया टेप लगाना। लूज टेप रहेगा आप बीच बीच में लो सी एस पी का धागा निकलेगा, लो सी एस पी निकलेगा तो फिर ज़्यादा दिक्कत जाएगा। फिर आप देखो सौ कोन बनाया, उसमें दो चार कोन अगर ख़राब ही गया वो पूरा वर्किंग में दिक्कत जाता रहेगा। तो ये ब्रेक का सफाई करना, लूज टेप काट के नया टेप लगाना, या कोई टेप पतला हो गया इसको भी सही करना। कोई कोई टेप जक्की पुली से नीचे खिसक के चलता है वो भी लो टिपे आता है। ये टेप का ऊपर खास करके ध्यान देना। और ये सब चीज़ें अगर आप लोग ध्यान दोगे तो ये जो सी एस पी का आपकी इशू है आपका नहीं आएगा।
आज का वीडियो मैं यहाँ पे समाप्त करता हूँ। Thank you.